नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC24 और मैं हूं आपके साथ मानसी। आईजीआईएमएस में देर रात वन पर्यावरण विभाग के मंत्री तेज प्रताप की गाड़ी में नशे में धुत स्कॉर्पियो चालक ने टक्कर मार दी है। आपको बता दें कि उसके बाद हंगामा हो गया है। मंत्री के बॉडीगार्ड ने जब गाड़ी चालक को पकड़ा तो मंत्री के बॉडीगार्ड के साथ भी नशे में धुत गाड़ी चालक हंगामा करने लगा। आपको बता दें कि सूचना के बाद तत्काल पुलिस मौके पर पहुंची और नशे में धुत स्कॉर्पियो चालक अजीत को गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दें कि ब्रेथ एनालाइजर से जांच में शराब पीने की पुष्टि हो गई है। मंत्री तेज प्रताप किसी मरीज को देखने आए थे। इस दौरान पुलिस मामले की जांच में जुटी है। बता दें आपको कि स्कॉर्पियो चालक भी किसी मरीज को लेकर आईजीआईएमएस गया था। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। आगे देखिए इसमें क्या होता है। एक बार फिर से आपको बताते चले कि आधी रात को पटना के इस इलाके में tej pratap yadav की गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है। शराब के नशे में दूसरी गाड़ी के ड्राइवर ने टक्कर मार दी। बिहार के पर्यावरण मंत्री व लालू प्रसाद के बड़े बेटे tej pratap yadav की गाड़ी हादसे का शिकार हो गया। हालांकि इस हादसे के दौरान tej pratap yadav गाड़ी में मौजूद नहीं थे। हादसा पटना के आईजीआईएमएस में बीती रात में हुई है, जहां tej pratap yadav अपने किसी नज़दीकी मरीज से मिलने के लिए गए हुए थे। इसी दौरान नशे की हालत में दूसरी गाड़ी के चालक ने तेज प्रताप की गाड़ी में टक्कर मार दी। बाद में हुए हंगामे के बाद आनन फानन में पहुंची पुलिस ने दूसरी गाड़ी के ड्राइवर को भी गिरफ्तार कर लिया है। घटना को लेकर बताया है कि tej pratap yadav की गाड़ी के साथ ही ये हादसा हुआ है। यहाँ जैसे ही तेज प्रताप की गाड़ी पहुंची, वहां पहले से ही एक गाड़ी गेट पर खड़ी हुई थी। इसके बाद बॉडीगार्ड ने उतरकर वाहन चालक को समझाया। चालक पहले तो बॉडीगार्ड से उलझा और फिर उससे काफ़ी तेजी से अपनी गाड़ी को पीछे किया और मंत्री की गाड़ी में जोरदार टक्कर मार दी है। इसके बाद जब बॉडीगार्ड ने उसे पकड़ा तो वहां पे हल्ला करने लगा। हालांकि उसके मुंह से आ रहे दुर्गंध से सभी समझ गए कि उसने शराब पी रखी है। इसके बाद शास्त्री नगर थाने की पुलिस को बुलाकर उसे सौंप दिया गया। शास्त्री नगर थाना अध्यक्ष रामशंकर सिंह ने चालक के शराब के नशे में होने की पुष्टि की और बताया कि उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार युवक का नाम अजीत कुमार बताया गया है। वह राजा बाजार का निवासी है। ऐसे ही तमाम खबरों के साथ देखते रहे NBC24।